हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Y P education trick channel पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे physics की बात करेंगे। physics में हम हमारा आज का जो चैप्टर है वो चलेगा ध्वनि एवं तरंगगति। क्या चलेगा? ध्वनि एवं तरंगगति। चाहे आप UP Catet के छात्र हैं या आप BHU का एग्ज़ाम दे रहे हैं या फिर अदर किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी की भी आप तैयारी कर रहे हैं agriculture intrance की, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। आपको बताना चाहेंगे कि आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लें और बराबर में बेल आइकन की घंटी है उसको भी प्रेस कर लें। इससे क्या होगा कि जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाएगा। देखिए, पीडीएफ जो है आपको पीडीएफ रोज़ाना आपको बिल्कुल फ्री दी जाती है, तो आप टेलीग्राम चैनल से जल्दी से ज्वाइन हो जाइए। ठीक है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, उससे ज्वाइन हो जाइए, आपको फ्री में पीडीएफ मिलेगी, आराम से आप रोज़ाना पढ़ते रहिए। तो इस वीडियो को करते हैं शुरुआत। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। देखो, पहला पॉइंट इसमें है कि कंपन करने वाली वस्तु द्वारा एक कंपन में लगे समय को आवर्तकाल कहते हैं। अब देखो, आवर्तकाल किसे कहते हैं ये समझ लिया आपने। भाई आवर्तकाल अगर आ जाए, आवर्तकाल किसे कहते हैं, तो कंपन करने वाली वस्तु द्वारा एक कंपन में लगे समय को क्या कहते हैं, आवर्तकाल कहते हैं। यहाँ से आंकिक क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, तो आंकिक क्वेश्चन बनने की संभावना पूरी पूरी है। प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या उसकी आवृत्ति कहलाती है। देखो, प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या क्या कहलाती है, उसकी आवृत्ति कहलाती है। इसका एसआई जो मात्रक है वो हर्ट्ज है। किसका एसआई मात्रक हर्ट्ज है ये आपको बताना है कमेंट करके। प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या उसकी आवृत्ति कहलाती है। इसका एसआई मात्रक क्या है, हर्ट्ज है। समझ लिया, किसका मात्रक हर्ट्ज है, आवृत्ति का मात्रक है वो हर्ट्ज है। अगला पॉइंट है, कंपन करती हुई वस्तु का माध्य स्थिति से एक और अधिकतम विस्थापन को आयाम कहते हैं। तो ये आयाम की हो गई, आवर्तकाल की हो गई और हर्ट्ज आवृत्ति की हो गई। आवृत्ति किसे कहते हैं। अगला है आवर्तकाल और आवृत्ति के बीच संबंध। तो देखिए, इस सूत्र को आप याद रखिए, इसी सूत्र से अंक क्वेश्चन आपके बनेंगे। आवर्तकाल बराबर होता है वन अपॉन आवृत्ति। आवृत्ति को बोलते हैं फ्रिक्वेंसी। क्या बोलते हैं, फ्रिक्वेंसी। तो टी बराबर हो जाएगा वन अपॉन एफ, जैसा कि दर्शाया गया है। ठीक है, अगला जो सूत्र आपका बनेगा वो बनेगा तरंग की चाल। तरंग की चाल को हक की बात होगी तो हम बी से डिनोट करेंगे। आवृत्ति है तो आवृत्ति को एन से प्रदर्शित करेंगे। तरंग दैर्ध्य है तो तरंग दैर्ध्य को लैम्डा से प्रदर्शित करेंगे। इसी प्रकार अगला सूत्र है तरंग दैर्ध्य लैम्डा। तो लैम्डा बराबर है तरंग की चाल गुणे आवर्तकाल, तरंग की चाल गुणे आवर्तकाल, और तरंग की चाल बराबर है आवृत्ति गुणे तरंग दैर्ध्य। तो ये तीन सूत्र हैं, इनसे में से कुछ ना कुछ एक पेपर में जरूर पूछा जाता है, तो ये बिल्कुल रट के आप रखिए। ठीक है, अब देखो मान लो चाल बराबर आपको याद है, तरंग की चाल बराबर याद है आवृत्ति इंटू तरंग दैर्ध्य होता है। अब यहाँ से चाहे आप तरंग दैर्ध्य निकलवाए चाहे आवृत्ति निकलवाए, ठीक है। अगर वो तरंग की चाल निकलवा रहा है तो, तो तब तो आप डायरेक्ट सीधे सीधे रख दोगे। अगर वो आवृत्ति निकलवा रहा है तो आवृत्ति बाहर निकाल लेना, ठीक। तरंग दैर्ध्य निकलवा रहा है तरंग दैर्ध्य बाहर निकाल लेना, बकाया सूत्र बना के आप लगा देना। अब देखो अगली जो स्लाइड आप देख रहे हो ना, ये स्लाइड इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे किसी का भी आप एग्जाम देना, यहाँ से क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट पेपर में देखने को मिलेगा। देखिए वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं करा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। देखो ये माध्यम चल रहा, यहाँ पे चलेगा चाल, यानी ध्वनि की जो गति है वो चलेगी काय में, डिग्री सेंटीग्रेड में, ठीक है। अब जैसे कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप ये बताओ सबसे ज़्यादा ध्वनि की चाल है वो किस में होती है, तो देखो एक तरफ ठोस है, दूसरा द्रव है और तीसरी जो स्लाइड आएगी वो आएगी गैस की। देखो मैं थोड़ा सा इस प्रकार से तीनों स्लाइड सामने रख रहा हूँ, ठीक है। थोड़ा छोटा कर दिया मैंने, आपको दिखा जाएगा, आराम से दिखाई देता होगा। देखो ठोस में और द्रव और गैस, तो वो ये कह रहा है कि ये बताओ तीनों माध्यमों में से ध्वनि की चाल सबसे ज़्यादा किस में होती है, ध्वनि की गति किस में होती है। तो देखो सबसे ज़्यादा है वो ध्वनि की गति होती है ठोसों में, सबसे ज़्यादा किस में, ठोसों में। फर्स्ट नंबर पे है ठोस और सेकेंड नंबर पे है गैस और थर्ड नंबर पे है, सॉरी सेकेंड नंबर पे है द्रव और थर्ड नंबर पे है गैस। ये बात आपने समझ ली। अब आपने समझ लिया सीधे सीधे कि ठोस होते हैं, ठोसों में ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है। अब उसमें भी समझो आप अंदर इसके अगर डीप में जाओगे आप तो देखो पदार्थों के नाम दे रखे हैं। पदार्थ के क्या क्या नाम है ठोस में, देखो कॉपर है, गिलास है और इस्पात है। अब आप देख लो सबसे ज़्यादा जो है ठोस में भी, ठोस के अंदर भी, ठोस में भी जो कॉपर है, कॉपर में सबसे अधिक ध्वनि की चाल होती है। कितनी होती है देखो पचास दस, यानी पाँच हज़ार दस है ध्वनि की चाल। तो सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखना है किसमें ध्वनि की चाल होती है, कॉपर में। कॉपर के बाद देखो ठोसों में ही है छप्पन सौ चालीस, सॉरी छप्पन सौ चालीस। इसके बाद है इस्पात, इस्पात में है उनसठ सौ साठ। तो देखो यहाँ पे सबसे ज़्यादा है वो इस्पात में है, ठोस में सबसे ज़्यादा कॉपर में नहीं है, सबसे ज़्यादा किसमें है, इस्पात में है, और उससे कम गिलास में है, उससे कम किसमें है, कॉपर में है, ठीक है। ये ध्वनि की चाल है। अगला देखो इसके मुकाबले जो है वो द्रव में कम है ध्वनि की चाल, सबसे ज़्यादा होती है ठोसों में। द्रव में कितनी है देखो आसुत जल है, आसुत जल में कितनी है भाई चौदह सौ आपका अट्ठानवे है, कितना चौदह सौ अट्ठानवे, और समुद्री जल में पंद्रह सौ तैंतीस, अल्कोहल में बारह सौ दस। अब बात करेंगे हम गैसों की। देखो यहीं से क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेगा, आप चिंता ना करें, आप धैर्य से ईमानदारी से अपनी पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। पेपर आपका बहुत ही अच्छा होगा, चाहे आप कैडेट का एग्जाम दें, चाहे बी एच यू का एग्जाम दें, अदरवाइज किसी का भी कंपटीशन का एग्जाम दें एग्रीकल्चर का।
देखो हाइड्रोजन की बात करें, हाइड्रोजन का जो होता है ध्वनि की चाल कितनी होती है? 1270। कितनी? 1270। हीलियम की 965, ऑक्सीजन की 316 और सी ओ टू में 260 और वायु में 332। ठीक है, अब आप देखो ध्यान से यहाँ पे वायु की याद करके रखना, 332, ये बहुत ज़्यादा पेपर में पूछी जाती है, 332 मीटर प्रति सेकेंड, मीटर प्रति सेकेंड। तो स्क्रीनशॉट लो, स्क्रीनशॉट ले लो, वरना इसकी जो पीडीएफ है वो मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। ठीक है, अब देखो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उनको समझो आप। देखो इसमें जो पहला क्वेश्चन है भाई, ध्वनि है, तो ध्वनि क्या है? ध्वनि एक अनुदैर्ध्य तरंग है। क्या है? ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है। अगला है अपश्रव्य ध्वनि क्या है? तो अपश्रव्य ध्वनि वो होती है जो 20 हर्ट्ज से कम की ध्वनि होती है। 20 हर्ट्ज से कम की ध्वनि को बोलते हैं अपश्रव्य ध्वनि। आराम से पढ़ना क्योंकि इस स्लाइड से आपको पेपर में 100% क्वेश्चन देखने को मिलेगा। देखो श्रव्य ध्वनि जो होती है, श्रव्य श्रव्य होती है 20 से 20,000 हर्ट्ज तक की जो ध्वनि होती है उन्हें बोलते हैं श्रव्य ध्वनि। इसी प्रकार पराश्रव्य, तो पराश्रव्य ध्वनि होती है वो होती है 20,000 हर्ट्ज से अधिक की ध्वनि को बोलते हैं पराश्रव्य ध्वनि। तो यहाँ से आपने ध्वनि समझ लिया। ध्वनि कैसे क्या है? तो ध्वनि एक अनुदैर्ध्य तरंग है। अपश्रव्य तरंगें होती हैं वो बीस से हज-, बीस हर्ट्ज से कम की होती हैं और श्रव्य ध्वनि होती हैं वो 20 से 20,000 हर्ट्ज की होती हैं। पराश्रव्य ध्वनि है वो 20,000 हर्ट्ज से अधिक की होती हैं। मनुष्य सुन सकता है, तो देखो मनुष्य क्या कौन सी सुन सकता है? श्रव्य जो ध्वनि होती है, श्रव्य ध्वनि यानी 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की ध्वनि को मनुष्य सुन सकता है। अब जो अगला पॉइंट है आपका, अगला पॉइंट समझो कि ध्वनि के महत्वपूर्ण गुण हैं। तो ध्वनि के जो महत्वपूर्ण गुण हैं वो हैं आयाम तथा आवृत्ति। क्या है? आयाम तथा आवृत्ति। अगला पॉइंट है, इस पॉइंट पे आप स्टार लगा लो। ध्वनि की तीव्रता मापने की इकाई क्या है? तो ध्वनि की जो तीव्रता मापने की इकाई है वो है डेसिबल। क्या है? डेसिबल। यहाँ पे देखो वायु में ध्वनि की चाल आ गया। वायु में ध्वनि की चाल मैंने इस पे स्टार लगवाया था आपके लिए। वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? 332 मीटर प्रति सेकेंड। अब देखो यहाँ पे मैंने यही क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन पे मैंने अभी आपको स्टार लगवाया है कि ये बहुत पूछा जाता है। वायु में जो ध्वनि की चाल है वो 332 किलोमीटर प्रति सेकेंड है। नेक्स्ट अगला पॉइंट है देखो, सबसे अधिक, सबसे अधिक ध्वनि की चाल होती है तो किसमें होती है? इस्पात में। देखो इस्पात कहाँ है? ठोसों में। सबसे अधिक जो ध्वनि की चाल होती है वो ठोसों में होती है और ठोसों में भी किसमें होती है? इस्पात में। यहाँ पे देखो सीधे सीधे ये 5960 है, ठीक है। अगला पॉइंट, आपके लिए बहुत ही बेहतर से बेहतर वीडियो प्रोवाइड कराने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे कि आपके नोट्स अच्छे से बन जाएं। तो आप वीडियो को लाइक कर दिया करें। अगला देखो, ध्वनि का तारत्व, तारत्व यानी तारत्व निर्भर करता है, ध्वनि का तारत्व जो निर्भर करता है वो किस पर करता है? तो ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है आवृत्ति पर। ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है किस पर? आवृत्ति पर। पराश्रव्य तरंग का उदाहरण बताओ। तो पराश्रव्य तरंग का जो उदाहरण है वो अल्ट्रासाउंड मशीन है। क्या है? Ultrasound machine. अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एकॉस्टिक्स, एकॉस्टिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? तो किया जाता है ध्वनि का। किसका? ध्वनि का। इस क्वेश्चन पे आप स्टार लगाओ, डबल स्टार लगाओ, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। ध्वनि तरंगों में कौन सी घटना घटित नहीं हो सकती? तो देखो ध्वनि तरंग है, ध्वनि तरंगों में कौन सी घटना घटित नहीं हो सकती है? ध्रुवण। कौन सी? ध्रुवण। ध्वनि तरंगों में कौन सी घटना घटित नहीं हो सकती है? तो ये है ध्रुवण। नेक्स्ट पॉइंट, अगला पॉइंट समझो, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मानव के लिए सबसे उपयुक्त तीव्रता वाली ध्वनि कितनी है, कितनी होनी चाहिए? इस पॉइंट को भी आप स्टार लगाइए, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है भाई। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मानव के लिए सबसे उपयुक्त तीव्रता वाली जो ध्वनि है वो है 45 डेबी यानी डिसबल, 45 डिसबल। नेक्स्ट है, पराश्रव्य ध्वनि तरंगें किसके द्वारा सुनी जा सकती हैं? देखो जो पराश्रव्य जो ध्वनि होती हैं वो कुत्ते एवं डॉल्फिन मछली द्वारा सुनी जा सकती हैं। ध्यान रखना है, किसके द्वारा पराश्रव्य? कुत्ते और डॉल्फिन मछली के माध्यम से। और जो मनुष्य सुनता है वो कौन सी है? तो मनुष्य जो सुनता है वो श्रव्य ध्वनि है। कौन सी है? श्रव्य ध्वनि, ये ध्यान रखना, श्रव्य ध्वनि है। नेक्स्ट, अगला देखो, अगला आपका क्वेश्चन है डॉपलर प्रभाव संबंधित है। तो जो डॉपलर का प्रभाव है वो किससे संबंधित है? देखो जो डॉपलर का प्रभाव संबंधित है वो है ध्वनि से संबंधित। किससे संबंधित है? ध्वनि से संबंधित। अब मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक विकिरण है, तो मनुष्य है, मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक जो विकिरण है वो कौन सी है? वो गामा किरणें हैं। कौन सी किरणें हैं? गामा किरणें हैं। ये आपको ध्यान रखना है, मनुष्य के लिए सबसे हानिकारक जो विकिरण है वो है गामा किरणें। कौन सी किरणें? गामा किरणें। और डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? वो है ध्वनि से संबंधित। अगला है, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए स्रोत और परावर्तित तल की दूरी कम से कम कितनी होनी चाहिए या कम से कम होनी चाहिए? तो देखो स्पष्ट प्रतिध्वनि एक होती है ध्वनि और ध्वनि से टकराने के बाद वापस जो आती है वो होती है प्रतिध्वनि। तो ध्वनि और प्रतिध्वनि, तो ध्वनि की बात नहीं कर रहा यहाँ, प्रतिध्वनि सुनने के लिए स्रोत और परावर्तित तल की जो दूरी है कम से कम कितनी? 16.6 मीटर की होनी चाहिए। कितनी? 16.6 मीटर की दूरी होनी चाहिए। अब देखो ध्वनि की तीव्रता, देखो ये स्लाइड बहुत ही अच्छे से आपके लिए तैयार की गई है और आराम से आपको समझना है और याद भी करना है। देखो ध्वनि की तीव्रता, देखो सामान्य जो श्वास है, सामान्य सांस के श्वास है वो दस डीबी तक है। कितनी? दस डीबी। और मंद फुसफुसाहट के, के तरह आकर आप बात करोगे, मंद फुसफुसाहट बहुत हल्की बात करोगे तो वो तीस डेसिबल है। कितनी? तीस डेसिबल। और जो सामान्य बातचीत या वार्तालाप है उसकी ध्वनि की तीव्रता कितनी होनी चाहिए, वो है साठ डेसिबल। कितनी? साठ डेसिबल। तो यही वाली ज़्यादातर पेपर में पूछी जाती है, ये आपको याद रखनी है। भाई सामान्य बातचीत या वार्तालाप में कितने डेसिबल की ध्वनि होती है या कितने डेसिबल की ध्वनि यूज होती है, तो ध्यान रखना है आपको, आपको साठ डेसिबल। व्यस्त यातायात, तो व्यस्त यातायात ध्वनि की तीव्रता यानी सत्तर डेसिबल। औसत फैक्ट्री शोर अस्सी डेसिबल। कितना? अस्सी डेसिबल। अब देखो यहाँ पे नोट करके नीचे की साइड एक पॉइंट दिया गया है, उसे समझो। अस्सी डेसिबल की अधिक प्रबल शोर शरीर के लिए क्या है, कष्टदायक होता है। आपने क्या समझा कि भाई अस्सी डेसिबल से अधिक प्रबल शोर शरीर के लिए क्या होता है, कष्टदायक होता है। अब देखो अगली जो स्लाइड है वो भी काफ़ी अच्छी स्लाइड है। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं करा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और वीडियो की लिंक को अपने सभी दोस्तों में शेयर भी कीजिए। देखो अनुप्रस्थ तरंगे हैं और अनुदैर्ध्य तरंगे हैं। देखो अनुप्रस्थ तरंगे और अनुदैर्ध्य तरंगे। स्थिर जल में पत्थर फेंकने पर जल की सतह पर उत्पन्न तरंगे जो होती हैं वो अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। जैसे मान लो स्थिर जल है, स्थिर जल किसमें होगा? तालाब में। तालाब में क्या है, एक स्थिर जल है, ठीक है, और उसमें आप क्या करोगे, पत्थर फेंकोगे, तो पत्थर फेंकने पर जो जल की सतह पर उत्पन्न तरंगे होंगी वो कैसी तरंगे होंगी, वो अनुप्रस्थ तरंगे होंगी। इसी प्रकार अनुदैर्ध्य तरंगे जो होती हैं, अनुदैर्ध्य तरंगे ध्वनि तरंगे होती हैं। कौन सी? ध्वनि तरंगे। इसी प्रकार जो प्रकाश की तरंगे हैं, प्रकाश की तरंगे भी अनुप्रस्थ तरंगे हैं। कैसी तरंगे हैं? अनुप्रस्थ तरंगे। और जो भूकंपीय तरंगे हैं, भूकंपीय तरंगे होती हैं अनुदैर्ध्य तरंगे। भूकंपीय तरंगे कैसी होती हैं? अनुदैर्ध्य तरंगे। अगला जो क्वेश्चन पॉइंट है वो है डोरी युक्त वाद्य यंत्रों के तार में उत्पन्न तरंगे जैसे सितार, गिटार, बीड़ा आदि की तरंगे, ये कैसी होती हैं? ये भी अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। कैसी होती हैं? अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। अनुदैर्ध्य तरंगे क्या है? देखो सर्पिलाकार स्प्रिंग में उत्पन्न जो तरंगे हैं, सर्पिलाकार स्प्रिंग में उत्पन्न तरंगे होती हैं वो अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। तो ये भी आपने स्लाइड पढ़ ली। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। देखो पराश्रव्य तरंग का प्रयोग, इस स्लाइड को भी समझो आप। पराश्रव्य तरंग का प्रयोग, देखो समुद्र की गहराई का पता लगाने एवं पानी के अंदर नौवहन में कॉमा पनडुब्बियों द्वारा कॉमा सोनार उपकरण में प्रयोग की जाती हैं। कौन सी तरंगे? पराश्रव्य तरंगे। तो ये सब एग्जाम्पल याद करना है। समुद्र की गहराई का पता लगाने एवं पानी के अंदर नौवहन में और पनडुब्बियों द्वारा सोनार उपकरण में प्रयोग की जाती हैं। कौन सी? पराश्रव्य तरंगे। नेक्स्ट है अगला पॉइंट, अल्ट्रासाउंड मशीन और इकोकार्डियोग्राफी, सोनोग्राफी एवं अल्ट्रासोनोग्राफी, इसमें भी पराश्रव्य तरंगे का इस्तेमाल किया जाता है। अगला है छिपी हुई वस्तुओं का पता लगाने में, तो छिपी हुई वस्तुओं का पता लगाने में भी पराश्रव्य तरंगों का यूज होता है। चलते हैं भाई अगली स्लाइड पे। अब देखो हम कुछ इससे जो हमने रिलेट जो हमने अब तक पढ़ रखा है उससे संबंधित हम क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। तो देखो कैसे सॉल्व करोगे, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखो पहला क्वेश्चन है कि ध्वनि की चाल अधिकतम होगी, तो ध्वनि की चाल सबसे अधिकतम किसमें होती होगी? तो आपको बताया कि भाई ध्वनि की जो चाल है वो सबसे अधिक किसमें होगी, ठोसों में होती है। ये तो पता है आपको, ठोस, द्रव और गैस, ये तो बात आपको पता है ना कि ठोस, द्रव और गैस। आपने देखा कि भाई जल क्या है, जल एक द्रव है, तो ये तो ऑप्शन वैसे ही कट गया। इसके बाद वायु, वायु क्या है, गैस है, तो ये भी कट गया। ठीक है, अब देखो निर्वात बचा और इस्पात बचा, निर्वात और इस्पात, अब इन दोनों में से एक हो सकता है, तो यहाँ पे आपको पहचानना है। ठीक है, क्या पहचानना है, अब इन दोनों में से पहचानना है, जो कि मैंने अभी आपको पढ़ाया है। आपको बता दें, देखिए विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल जो है वो भिन्न भिन्न होती है। कोई माध्यम जितना भी प्रत्याक्ष होगा ध्वनि की चाल उसमें उतनी ही अधिक होगी, इसलिए जो इस्पात है, इस्पात में ध्वनि की चाल जो है वो सबसे अधिक होती है। अभी हमने पढ़ा, अपने लोगों ने अभी ऊपर पढ़ा है भाई, ध्वनि की चाल किसमें अधिक होती होगी, इस्पात में। तो यह क्वेश्चन देखो इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, ये देखो आंकिक क्वेश्चन आ गया, ये आंकिक क्वेश्चन आ गया। इसी प्रकार के आंकिक क्वेश्चन आपसे बार बार पेपर में पूछे जाएंगे। ठीक है, तो देखो क्वेश्चन को पढ़ो और सॉल्व करने की कोशिश करिए। देखो वो कह, क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह क्या कह रहा है, ये देखो कह क्या रहा है। कोई वस्तु पाँच हज़ार हर्ट्ज पर कंपन कर रही है, उत्पन्न ध्वनि की आवर्तकाल निकालिए। तो क्या निकलवा रहा है आपसे, आपसे निकलवा रहा है वो आवर्तकाल। ठीक है, अब आवर्तकाल का आपको क्या पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए भाई फार्मूला। जब आपको फार्मूला पता होगा तब आप आराम से क्वेश्चन को बना लोगे। ठीक है, तो देखो कोई वस्तु है, कोई वस्तु पाँच हज़ार हर्ट्ज पर कंपन कर रही है, कंपन का मतलब है आवृत्ति, सीधे सीधे है आप कंपन कर रही है यानी आवृत्ति है। तो आवृत्ति यानी आवृत्ति क्या है, फ्रिक्वेंसी है। तो एफ बराबर कितना हो जाएगा आपका, एफ बराबर हो जाएगा ये पाँच हज़ार हर्ट्ज, ये हो गया पाँच हज़ार हर्ट्ज। इसके बाद आवर्तकाल निकलवा रहा है, इसका मतलब वो टी निकलवा रहा है, तो टी बराबर लगा लो आप क्वेश्चन मार्क। अब सूत्र आपको पता है भाई, उत्पन्न ध्वनि का आवर्तकाल, तो आवर्तकाल का सूत्र क्या होता है, देखो आवर्तकाल का सूत्र ये होता है, आवर्तकाल बराबर होता है, आवर्तकाल यानी टी, टी बराबर होता है, देखो टी बराबर होता है वन बटे आवृत्ति। क्या होता है, वन बटे आवृत्ति। अब देखो आवृत्ति इसने दे रखी है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, देखो आवृत्ति उसने क्या कर रहा है, आवृत्ति उसने दे रखी है, तो सीधे सीधे क्या हो जाएगा, देखो निकलवा क्या रहा है? आवर्तकाल। तो टी बराबर क्या हो जाएगा? टी बराबर वन बटे आवृत्ति है, ये तो है वन बटे आवृत्ति, तो सीधे सीधे रख दो, यानी एक बटे और नीचे कितना रख दो? पाँच हजार। अब जब आप एक से पाँच हजार से एक को भाग दोगे तो आपको मिल जाएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो सेकेंड। ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो इस प्रकार से आंकिक क्वेश्चन भी पेपर में आपसे खूब पूछे जाएंगे, तो इनकी प्रैक्टिस करना है। अगला देखो कह रहा क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है भाई, अभी हमने ये क्वेश्चन आपको पढ़ाया था कि मानव कान कितनी आवृत्ति वाली ध्वनि सुन सकते हैं। जो मानव मनुष्य है, मनुष्य कितनी आवृत्ति वाली ध्वनि सुन सकता है? पंद्रह से बीस हर्ट्ज। तो पंद्रह से बीस हर्ट्ज आपने अभी तक नहीं, कहीं पे भी नहीं पढ़ा पढ़ा होगा। अगला है दस से पंद्रह हर्ट्ज, तो ये दस से पंद्रह हर्ट्ज भी आपने कभी नहीं पढ़ा होगा। अब आप कंफ्यूज हो गए इसमें दो हज़ार हर्ट्ज से पच्चीस पच्चीस हज़ार हर्ट्ज, तो देखो दो हज़ार से पच्चीस हर्ट्ज, पच्चीस हज़ार हर्ट्ज का भी, भी आपने कहीं पे भी नहीं पढ़ा। इसका मतलब बीस हर्ट्ज से दो हज़ार हर्ट्ज, बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक ये वाला हो जाएगा डी वाला, यही आपने पढ़ा था, जो क्या है? श्रव्य तरंगे हैं। ये कौन सी तरंगे कहलाएंगी? श्रव्य तरंगे कहलाएंगी। इन्हीं तरंगों को मनुष्य क्या है वो सुन सकता है। मनुष्य कितने हर्ट्ज की ध्वनि को सुन सकता है? तो बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज तक की ध्वनि आवृत्ति वाली जो ध्वनि है उसको ध्वनि तरंगों को श्रव्य कहते हैं, या फिर इन तरंगों को मनुष्य सुन सकता है। ये आपको ध्यान रखना है। अगला पॉइंट है ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है। तो देखो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है? ध्वनि का तारत्व है निर्भर करता है किस पर? आवृत्ति पर, तरंग दैर्ध्य पर, वेग पर या तीव्रता पर। तो देखो ये भी क्वेश्चन हमने आपको अभी कराया है, अब वहीं से ये क्वेश्चन निकल के आया है। ध्वनि का तारत्व है वो किस पर निर्भर करता है? तो मैंने आपको बताया था कि ध्वनि का जो तारत्व है वो आवृत्ति पर निर्भर करता है। मैंने यही आपको अभी पढ़ाया था कि भाई ध्वनि का तारत्व आवृत्ति पर निर्भर होता है। आवृत्ति बढ़ने पर ध्वनि का तारत्व भी बढ़ जाएगा। जैसे जैसे ये आवृत्ति बढ़ जाएगी वैसे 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 ध्वनि का तारत्व भी बढ़ जाएगा। ध्वनि क्षीण या पतली हो, होती है। जैसे स्त्रियों और बच्चों की आवाज़ क्या होती है? सुरीली और पतली होती है। तो इसी प्रकार क्या होगा कि भाई तारत्व भी कम होगा। तारत्व कम होगा तो ध्वनि मोटी होती है, जैसे पुरुषों की आवाज़ और शेर की दहाड़। ठीक है, समझ में नहीं आया? एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ। देखो ध्वनि का तारत्व जो है वो आवृत्ति पर डिपेंड है, आवृत्ति पर निर्भर करता है। आवृत्ति बढ़ने पर ध्वनि का तारत्व भी बढ़ जाएगा। जैसे जैसे ये आवृत्ति बढ़ेगी उसका तारत्व भी क्या है, बढ़ जाएगा। ठीक है, और ध्वनि क्षीण या पतली हो जाती है। जैसे जैसे क्या होगा, जैसे आपने देखा होगा स्त्रियों और बच्चों की आवाज़ सुरीली और पतली होती है, ठीक है। यदि आप समझो, यदि तारत्व कम होता है तो ध्वनि कैसी हो जाती है, मोटी हो जाती है, जैसे पुरुषों की आवाज़ और शेर की दहाड़, ठीक है। जब तारत्व बढ़ जाएगा तो समझो आवाज़ कैसी होगी, पतली और सुरीली, और जब तारत्व कम होगा तो ध्वनि मोटी हो जाएगी, जैसे पुरुषों की आवाज़ और शेर की दहाड़। अब आपकी समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखो फिर से आ गया, उसी टाइप से है लेकिन विकल्प थोड़े से चेंज हैं। ध्वनि की चाल अधिकतम होगी, तो ध्वनि की चाल जो अधिकतम होगी वो किस में होगी, अभी मैंने पढ़ाया है आपको इस्पात में। तो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन नहीं है बेटे, इतने ही क्वेश्चन थे और ये वीडियो अब हो गई आपकी समाप्त। तो आप कमेंट करके बताइए ये वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो को लाइक करके जाना और वीडियो की लिंक को अपने सभी दोस्तों में शेयर करते हुए भी जाना, ठीक है। इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।